इस्राइल ने सीरिया की राजधानी दश्मिक में इरानी दूतावास पर एक बड़ी एर स्ट्राइक की थी जिसमें इरान के वरिष्ट कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मुहमद रेजा जाहेदी समेट इरान के साथ बड़े सैनने अधिकारियों की मौत हो गई थी और इस हमले के बाद से ही इरान बौक लाया हुआ था इरान के विदेश मंत्री हुसेन अमीर अब्दुल्लाहिन ने कहा था कि इस हमले के जिम्मेदार लोगों को बक्षा नहीं जाएगा वहीं दूसरी तरफ लेबनान के आतंकी संगठन हिजबुल्ला ने भी इसराइल से बदला लेनी की कसम खाई थी अब इसी कडि में इसराइल पर लेबनान के हिजबुल्ला और इराक और सीरिया के प्रतिरोधी संगहों ने टाबर तोड हमले शुू कर दिये हैं इस्राइली एर स्ट्राइक के एक दिन बाद ही हिजबुला और इराग के प्रतिरोधी समूहों ने उत्री इस्राइल में एक बड़ा हमला किया है जिस इलाके में ये हमला हुआ है हिजबुला उसे इस्राइल के जबरन कबजे वाला इलाका बताता है हिजबुला का कहना है कि इसराइल ने फिलिस्तीन से साल 1948 में ये इला का हड़प लिया था दूसरी तरफ इराग के प्रतिरोधी समूहों ने भी डक्षिन पूर्व सीरिया में एक अमेरिकी सैनने अड़े पर हमला किया है लिबनान की न्यूज अजेंसियल मयादीन ने अपनी एक रिपोर्ट में हिजबुला प्रमुक के बयान का हवाला देते हुए ये दावा किया है हिजबुला ने दावा किया कि उसने इसराइल की नई नवेली लेमान बटालियन के उपर गोला बारूच से हमला किया है ये हमला उत्री इसराइल में किया गया है हाला कि ये पहली बार नहीं है जब हिजबुला और इराक और सीरिया के प्रतीरोधी समूहोंने एक साथ उत्री इसराइल पर अलग अलग हमले किये हो बलकि हालिया दिनों में ये तीनों ही इसराइल पर एक साथ हमले करते आ रही है हिजबुला का कहना है कि उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में रुईसत अलाम और कफार चौबा हिल्स में इसराइली सैनिकों के उपर रॉकेटों का एक पूरा साल वो दागा है इसके अलावा बगदादी सैनि चौकी पर भी इसराइली सेना की एक टेक्निकल टीम पर भी हमला हुआ है जो जासूसी उपकरणों की जाँच में लगी हुई थी हिजबुला शीबा फार्म्स के इन इलाकों को अपना बताता है वहीं इन हमलों के इतर हिजबुला ने इसराइल के रैमोन एरपोर्ट पर भी एक ड्रोन अटेक करने की कोशिश की है हाला कि टाइमस अफ इसराइल का कहना है कि एक अग्या ड्रोन इस एरपोर्ट के करीब जॉर्डन की सीमा में अपने आप फट गया लेकिन इसराइल पर हमले के अलावा हिजबुला ने जॉर्डन और इराग बॉर्डर के करीब सीरिया के हॉम्स प्रांथ में अमेरिकी सेना के एक सैन अड्डे पर ड्रोन अटेक किया है इसको लेकर तुर्की की नियूज अजंसी एनादोलू ने स्थानिय रिपोर्ट के हवाले से कहा है कि अलतन्फ बेस पर एक ड्रोन से हमला हुआ था हाला कि इस हमले में कितना नुक्सान हुआ है इसकी फिलहाल जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन बड़ी बात ये है कि एक तरफ लेबनान का हिजबुला इसराइल पर हमले कर रहा था वहीं दूसरी तरफ इराग के प्रतीरोदी समूहों ने इसराइल के तलनौफ एर बेस पर एक ड्रोन हमला कर दिया है जहां पर ये हमला हुआ है वो इलाका डक्षणी रहवोट से महज 5 किलोमीटर की दूरी पर है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इन हमलों की वज़ा से क्या इसराइल एक नए युद्ध की तरफ बढ़ रहा है जिसमें एक तरफ इसराइल खड़ा है तो वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला, हमास, इराक और सीरिया के प्रतिरोधी समू और यमन का हूती और अगर ऐसा होता है तो मिडलीस्ट में एक बड़ा युद्ध सुलग सकता है जिस से पूरी दुनिया चूती नहीं रहेगी जिसमें प्रतिरोधी समुला, हमास, चान्प सकता है तो जिस से पहा भी तो ओगग प्रतिरोधी से जिस जिस दूराइब।